हेलो स्टूडेंट, मैं मोहित तोमर आप सभी का आपके प्यारे YouTube चैनल में स्वागत करता हूं। चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन। जब कोई प्रकाश किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जब प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुक जाती है। जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश किरण अभिलंब से दूर हट जाती है। अपवर्तन के कारण प्रकाश की चाल विभिन्न माध्यमों में अलग-अलग होती है। यह विरल माध्यम में अधिक तथा सघन माध्यम में कम होती है।
जैसे वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड तथा कांच में दो गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है।
स्पष्ट है कि प्रकाश वायु में अधिक तेजी से तथा कांच में धीमी गति से चलता है। अपवर्तन के नियम। प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। एक, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। दो, किन्हीं दो माध्यमों के लिए तथा एक ही रंग के प्रकाश के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है।
अर्थात sine i upon sine r बराबर नियतांक।
इस नियम को स्नेल का नियम भी कहते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अपवर्तित किरण अभिलंब से दूर हट जाती है। अब यदि आपतन कोण का मान धीरे धीरे बढ़ाया जाए तो अपवर्तन कोण का मान बढ़ता जाता है। जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक बढ़ जाता है तो अपवर्तित किरण विरल माध्यम में न जाकर अपने पहले माध्यम सघन माध्यम में ही परावर्तन के नियम के अनुसार लौट जाती है।
सघन माध्यम से आपतित किरण के उसी माध्यम में परावर्तित होने की इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। जब सघन माध्यम की प्रकाश किरण परावर्तित होकर सघन माध्यम में ही लौट जाती है तो इसी घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के नियम। एक, प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाना चाहिए। दो, आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए।